नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। गाजा पट्टी के इस युद्ध को कह लीजिए या संघर्ष को कह लीजिए, एक महीना हो गया है और इस एक महीने में दस हजार के करीब लोग मारे गए हैं। अभी भी दो सौ चवालीस बंधक हैं हमास के आतंकवादियों के पास और उनको छुड़वाने के प्रयास भी चल रहे हैं, पर्दे के पीछे से भी चल रहे हैं, सामने से भी बातें हो रही हैं, शर्तें रखी जा रही हैं। बड़ा सवाल ये है, जो इजराइल की तरफ से लगातार बात कही जा रही है कि हम हमास को नेस्तनाबूद करेंगे, तो क्या हमास को पूरी तरीके से ख़त्म किया जा सकता है? क्योंकि हम ये भी जानते हैं कि करीब डेढ़ दशक या सत्रह साल पहले हिजबुल्लाह के बारे में भी कुछ ऐसा ही दावा आ, किया था इजराइल ने जब बैरूत पर हमले किए गए थे। लेकिन अब हम फिर देख रहे हैं कि हिजबुल्लाह उसी ताकत के साथ फिर सामने है और वो हमले कर रहा है इजराइल पर। दो तीन सवाल हैं, उनके जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। क्या इजराइल हमास को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकता है? नंबर दो, क्या गाजा पट्टी पर फिर से अपना कब्जा जमा सकता है? नंबर तीन, जो मुस्लिम कंट्रीज हैं, सऊदी अरब में खबर मिल रही है कि वहाँ सभी मुस्लिम देशों के प्रतिनिधि जुटने वाले हैं और इस पूरे प्रकरण पर, पूरे युद्ध पर कोई एक लाइन लेने वाले हैं। इसमें कितनी सच्चाई है ये भी जानने की कोशिश करेंगे और पूरी दुनिया पर और भारत पर इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है या पड़ने वाला है, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़ रहे हैं रक्षा सुरक्षा मामलों के जानकार, टेरिटोरियल आर्मी के पूर्व चीफ और युद्ध सेवा मेडल से अलंकृत major general A K Siwach sir. Siwach sir, बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार चौधरी साहब।
सिवाच सर, एक महीने से कुछ अधिक समय हो गया है इस संघर्ष को, इस युद्ध को। इजराइल कहाँ खड़ा है और जो आसपास के देश हैं, कुल मिलाकर के उनका एटीट्यूड क्या है और ये युद्ध जो है ये किस दिशा में बढ़ता हुआ आपको दिखाई दे रहा है?
हाँ बिल्कुल, देखो चौधरी साहब, इसमें कोई शक नहीं, जो सात अक्टूबर को हमास ने किया था इजराइल में, एक वो जेनोसाइड था, बहुत बड़ा टेररिस्ट एक्शन था और इसका बदला तो पक्का लेना था इजराइल ने। और इजराइल ने अब मन बना लिया था कि हमास को जड़ से निकाल देंगे, क्योंकि उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि वो हमास को गाजा पट्टी एक प्रकार से रूल कर रहे थे। 2006 में जो इजराइल था गाजा पट्टी से बाहर निकला और वहीं से इसने इतना बड़ा हमला किया। तो ये सच्चाई है कि जब उनके 240 से ज्यादा हॉस्टेज ले गए और 14 से ज्यादा लोगों को मारा, औरतों को रेप किया, बच्चों की सर काट दिए, तो वो एक बहुत बड़ा धक्का था इजराइल के लिए। और इजराइल के जो प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू, जो लॉन्गेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं और बड़े हार्डकोर माने जाते हैं, तो इन्होंने मन बनाया कि अब की बार हम इजराइल से जो वार करेंगे हमास के ऊपर, ये बिल्कुल ऐसा करेंगे कि इसको जड़ से निकाला जाए। कहने का मतलब ये है कि इसकी मिलिट्री कैपेबिलिटी को जीरो कर देना है। ये कहें कि भाई आगे दोबारा हो जाएगा, नहीं होगा, वो आगे समय बताएगा, मगर अभी जो उसका मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी है उसको हम बिल्कुल खत्म कर दें, उसको वो लेके चले। और मुझे लगता है कि एक महीने से ज्यादा हो गया इस चीज को, मगर उन्होंने जो कार्रवाई की है वो अपने रोड मैप जो बनाया था वो वो उसी के तरीके से चल रहा है। उनके मिलिट्री ऑपरेशन बिल्कुल वैसे चल रहे हैं जैसे प्लानिंग की थी इजराइल ने। जो पहले उन्होंने क्या किया कि सॉफ्टनिंग अप की और अपने आर्टिलरी, अपने मिसाइल, अपने एयर का इस्तेमाल किया। जो बड़े बड़े मिलिट्री इंस्टॉलेशन थे, इंफ्रास्ट्रक्चर था इनका, उनको टारगेट किया। मगर ये दुख की बात है कि हमास का कोई भी लेना देना नहीं पैलेस्टाइन कॉज से, और ना वो पैलेस्टाइन के लोगों से कोई ज्यादा मोहब्बत है। उन्होंने अपने जो भी हेडक्वार्टर, अपने लॉजिस्टिक बिल्डअप, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा था वहां पर, जहां पर या तो स्कूल हो या हॉस्पिटल हो या मॉस्क हो या कोई और इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन हो, और उसका वो इस्तेमाल कर रहे थे। ये सच्चाई है कि जैसे जैसे इजराइल ने पहले सॉफ्टनिंग अप किया, फिर ग्राउंड ऑपरेशन किया, और वो धीरे धीरे अब गाजा सिटी को उन्होंने घेर लिया है। उन्होंने ये सोचने के लिए कि जो सिविलियन की कैजुअलिटी बहुत कम हो, इसलिए उन्होंने कहा कि कोलेटरल डैमेज ना हो, कि जो सिविलियंस हैं उनको नॉर्थ गाजा से साउथ गाजा में जाए, उसके लिए उसने ह्यूमैनिटेरियन एक कॉरिडोर भी बनाया। मगर दुख की बात यह है कि ज्यादातर लोगों को हमास ने नहीं जाने दिया, क्योंकि हमास उनको ह्यूमन शील्ड का इस्तेमाल करना चाहता है। अभी सुनने में दस हजार के करीब जो पैलेस्टीन के जो लोग हैं वो मारे गए हैं। तो ये सच्चाई है, ये जो मारे गए हैं ये कोलेटरल डैमेज में है। इजराइल ने इनके ऊपर कोई डायरेक्ट वार नहीं किया, मगर हमास ने इनका इस्तेमाल किया है। अब जो हो क्या रहा है कि ग्राउंड ऑपरेशन जो चल रहे हैं वो बिल्कुल सिस्टमेटिक चल रहे हैं। सत्तर परसेंट के करीब जो मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है वो गाजा पट्टी के अंदर हमास का खत्म कर दिया। अब टनल के अंदर भी घुस रहे हैं, इजराइल बड़े सिस्टमेटिकली जा रहा है और यकीन कर रहा है कि धीरे धीरे टनल को भी बर्बाद किया जाए और आने वाले समय में ये पूरा का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है स्पेशली गाजा पट्टी में हमास को, उसको वो बिल्कुल जीरो कर दें, उसको बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दें। जैसा अभी अपने व्यूअर्स को बताना चाहेंगे, ये जो याह्या सिनवार था जो नंबर टू है एक प्रकार लीडर हानिया के बाद, हानिया तो कतार में बैठा है, ये गाजा पट्टी में था, इसको भी मार दिया इजराइल ने। तो सच्चाई यह है कि ऐसा लगता है जिस प्रकार से ये लड़ाई प्रोग्रेस कर रही है, समय दूर नहीं है, लगता है कि टाइम तो लगेगा, मगर जिस प्रकार से इजराइल हमास की डिस्ट्रक्शन कर रहा है, ऐसा लगता है कि हमास को जल्दी ही खत्म कर देगा। इसको मद्देनजर रखते हुए अब हमास है वो बार बार मुस्लिम वर्ल्ड का फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, बार बार वो कह रहा है कि एक प्रकार से सीज फायर किया जाए, ह्यूमन पॉज दिया जाए। वो क्योंकि उसको लग रहा है कि अब उसका अंत आ गया है और वो चाहते हैं कि किसी तरीके से इजराइल पे प्रेशर डाल के ये लिया जाए और हम रिकूप करें, हम आपको वेपन हमसे मिले, हम रिकूप करें करें। मगर इजराइल इस चीज से मानने वाला नहीं है और मुझे लगता है कि जो लड़ाई अभी चली हुई है वो ज्यादा समय नहीं लगेगा। इजराइल जो है पूरा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर हमास का स्पेशली गाजा पट्टी के अंदर बर्बाद कर देगा। बाकी क्वेश्चन जब आप पूछेंगे फिर बातचीत करेंगे। चौधरी साहब।
सिवाच साहब, आगे बढ़ने से पहले ये जरूर जानना चाहेंगे दर्शक, इस समय इजराइल के साथ कौन-कौन खड़ा है और हमास का समर्थन कौन-कौन कर रहा है? फलस्तीन को हम माइनस करके चलते हैं, क्योंकि अगर ईरान भी बयानबाजी कर रहा है, हमले की धमकी दे रहा है, तमाम दूसरी तरह की हरकतें कर रहा है, तो अमेरिका ने भी अपने युद्धपोत भी उतार दिए हैं और एक परमाणु पनडुब्बी भी वहां पर अमेरिका की पहुंच रही है। इसके अलावा हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि अमेरिकी विदेश मंत्री लगातार खाड़ी के देशों की यात्राएं कर रहे हैं।
और दुनिया के बहुत सारे देश इस समय इजराइल के साथ बहुत मजबूती से खड़े हुए हैं। तो इस समय सिचुएशन क्या है, यानी दोनों के साथ कौन सी ताकतें खड़ी हैं और इसके मद्देनजर अगर हम इस सिचुएशन को समझना चाहें तो?
देखो, सच्चाई यह है कि आज मुस्लिम वर्ल्ड बटा हुआ है और मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो हमास के साथ नहीं खड़ा हुआ। वो पैलेस्टाइन कॉज के साथ तो खड़े हुए हैं, पर उनको पता है कि हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और मुझे लगता नहीं कि उसकी कोई ज्यादा देश उसके साथ है। उसके साथ अगर कोई देश है वो ईरान है, क्योंकि देखो ईरान एक शिया देश है, उसने जो दो मिलिटेंट ग्रुप पैदा किए हैं, एक हिजबुल्लाह वो भी शिया ग्रुप है जो लेबनान में, होती ग्रुप वो भी शिया ग्रुप है वो यमन में, और जो हमास एक सुन्नी ग्रुप है और जो कि अभी गाजा पट्टी के अंदर है। इनको हथियार देना, इनको ट्रेन करना, ये सारा ईरान ने किया है। यह मगर जो बाकी देश माने जाए, सऊदी अरेबिया, यूएई और बाकी इवन टर्की, ये लोग बोल तो रहे हैं मगर कोई साथ नहीं खड़ा हमास के, इंक्लूडिंग लेबनान। तो ये सच्चाई है कि अब जो सिचुएशन है, तो सिचुएशन आज की तारीख में ये है कि ज्यादातर देश जो हैं वो समझते हैं कि अभी हमास का जब तक तमाम नहीं होगा पीस नहीं आ सकती मिडल ईस्ट में। अब बात आती है कि अमेरिका ने क्या रोल प्ले किया है इसके लिए। देखो अभी जो आपने सही बता रहे, एंथनी ब्लिंकन जो हैं, जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, वो उन्होंने बहुत ही एक्सटेंसिवली दौरा किया है वेस्ट एशिया और मिडल ईस्ट का, और हर एक देश को समझाया है, जिससे मुझे लगता है बड़ा फर्क पड़ा है। कोई देश इस पर जंप मारने को तैयार नहीं है, इंक्लूडिंग सऊदी, यूएई, ओमान, वो जॉर्डन भी गए, वो पैलेस्टाइन भी गए और वो उन और टर्की में भी गए। देखो टर्की की लोग सोचते थे कि वो हो सकता खुल के आए, पर टर्की एक नेटो का देश है, टर्की यूरोपियन यूनियन में भी शामिल होना चाहता है, वो कोई ऐसा काम नहीं करेगा जो अमेरिका के इंटरेस्ट के विरुद्ध। जब बात आती है कि क्या ईरान लड़ाई में आ सकता है, बिल्कुल ईरान कोशिश कर सकता है, मगर इसको नलीफाई करने के लिए अमेरिका ने अपने दो एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप, जो कि यूएसएस आइज़नहावर भी है, मेडिटेरेनियन और रेड सी में रखे हुए हैं, दो न्यूक्लियर पावर सबमरीन भी लगा दिए हैं। एक प्रकार से जकड़ दिया ईरान को कि अगर आप कोशिश ऐसी करेंगे तो फिर आपके साथ बहुत जो एक प्रकार अमेरिका बड़े जोरों से आपके अगेंस्ट आएगा। अब बात आती है कि ओआईसी की मीटिंग है संडे को, जो कि सऊदी अरेबिया में होगी, जिसमें ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं अब्बासी, वो भी अटेंड करेंगे। तो क्या इसमें कुछ होने वाला है? क्या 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 वो कोई चीज ऐसी पास करेंगे, कोई स्टेटमेंट? मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसी स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट पास करेंगे। ज्यादा से ज्यादा ये मुस्लिम कंट्रीज हैं, ये अपने एम्बेसडर बुला सकते हैं, मगर ये लड़ाई के अंदर कोई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं करेगा। इसके अंदर जो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट वो खराब कर सकता था वो ईरान है, और उसके पर काट दिए हैं अमेरिका ने। जो इब्राहिम रईसी जो प्रेसिडेंट है ईरान के, वो बहुत बोलेंगे, मगर कोई खास मुझे लगता नहीं कोई एक प्रकार से यूनिटी है मुस्लिम वर्ल्ड में। और मुस्लिम वर्ल्ड ये समझ गया है अगर कोई हमें शांति चाहिए कि इस इलाके में, तो फिर हमास जैसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की जगह नहीं है। वो पैलेस्टाइन कोज और हमास के साथ उसको मिक्स करना बिल्कुल नहीं। जिस प्रकार से भारत ने भी एक प्रकार लिया कि हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, पर हम पैलेस्टाइन के साथ खड़े हैं, हम भी टू नेशन थ्योरी को मानते हैं। ये अब बात आती है कि इजराइल के साथ कौन खड़ा है। देखो, इजराइल के साथ मुझे लगता है पूरा वर्ल्ड खड़ा है। इजराइल ने कोई स्टार्ट नहीं किया ये काम, हमास ने उसके ऊपर टेररिस्ट एक्शन किया सात अक्टूबर को, और जो इजराइल कर रहा है वो एक प्रकार उसके काउंटर में कर रहा है, क्योंकि उसके 400 से ज्यादा 240 के करीब उसके होस्टेजेस उनके पास हैं, उसके बाद 1400 लोगों को मारा है। जब तक वो हमास को खत्म नहीं करेगा वो नहीं चुप होने वाला। और मुझे लगता है आज पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड उनके साथ खड़ा है, भारत जैसे देश साथ खड़े हैं, क्योंकि भारत जो है वो टेररिज्म का खुद विक्टिम रहा है, तो भारत बिल्कुल खड़ा है। तो मुझे लगता है कि इजराइल के साथ बहुत ज्यादा देश खड़े हैं, और जो आपके हमास है उसको बहुत लिमिटेड है, मुस्लिम वर्ल्ड भी डिवाइडेड है, और मुस्लिम वर्ल्ड बिल्कुल नहीं चाहता हमास को, वो पैलेस्टाइन के साथ तो खड़े हैं, हमास के साथ नहीं खड़े। तो मुझे लगता नहीं कि इस मीटिंग में कोई खास कुछ होने वाला है। और सबसे अच्छी बात है जिस प्रकार से अमेरिका ने बड़ा एक्टिव रोल प्ले किया है कि ये लड़ाई रीजनल ना हो, ये लड़ाई रीजनल के साथ साथ कहीं ऐसा ना हो ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, वो नहीं हुआ। ये एक अच्छी बात है चौधरी साहब।
और सिवाच साहब, ये जो बीच में बात आई थी कि जो 50 गैर इजरायली यानी विदेशी नागरिक हैं उनको हमास छोड़ देगा, उसमें क्या प्रोग्रेस है और इसके पीछे हमास की क्या रणनीति हो सकती है?
देखो, सच्चाई ये है चौधरी साहब, हमास ये होस्टेजेस को एक प्रकार से टूल इस्तेमाल करना चाहता है कि भाई किसी तरीके से हम सीज फायर कराएं और किसी प्रकार से पोज कराएं, क्योंकि हमास एक चालाक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसको पता है अब वो बैक फुट पे है और उसका अंत आ गया है। क्योंकि हो क्या रहा है कि जो इसने टनल डिफेंस बना रखी थी उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है कि वहां पर आपकी बिजली रहे, इलेक्ट्रिसिटी रहे, हवा चाहिए, ऑक्सीजन नहीं है। और जिस प्रकार से पूरा का पूरा गाजा पट्टी को एक तरफ चारों तरफ से घेर के सीज कर दिया इजराइल ने, तो फ्यूल नहीं जा रहा वहां पर, ना जो खाना पीना जा रहा है उसको भी हमास कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है सिविलियन की बजाय, मगर सच्चाई है फ्यूल नहीं जा रहा, उससे उसके जो टनल में रहना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और वो बड़ा अब उसको लग रहा है कि जिस प्रकार से इजराइल चारों तरफ से घेर रहा है उसको, उसका अंत ज्यादा देर नहीं है। और ऐसे में वो हॉस्टेजेस का इस्तेमाल करना चाहता है टाइम बाय करने के लिए। तो कहीं ना कहीं उसने एक पुख्ता छोड़ा था कि 50 हम के करीब जो फॉरेन हॉस्टेज है उनको छोड़ेंगे। वो बातचीत फिर आगे नहीं बढ़ी, मगर इजराइल ने एक साफ सुथरे शब्दों में कहा हम सीज फायर के बारे में सोच सकते हैं अगर हॉस्टेजेस को छोड़ दिया जाए। अब हॉस्टेजेस को छोड़ना मुझे लगता नहीं कि हमास इतनी जल्दी छोड़ेगा, वो इसका एक प्रकार से लीवरेज रखेगा। अब हो रहा है जो अमेरिका क्या रोल प्ले कर रहा है, अमेरिका इसमें हॉस्टेजेस के चक्करों में अब अमेरिका और इजराइल लोकेशन पता करने की ट्राई करें। एम क्यू नाइन जो ड्रोन्स हैं उसका भी इस्तेमाल हो रहा है, अमेरिका के जो ड्रोन जो भारत ने भी खरीदे हैं, कि कहीं ना कहीं लोकेशन का पता चले ये हॉस्टेजेस कहां पर रखे हैं, हमास ने कौन सी टनल में रखे हैं, शायद उस पर ऑपरेशन। पर ये सच्चाई है कि अब जो बात में एक प्रकार से जो बार बार बात आ रही है कि क्या इजराइल और अमेरिका के अंदर भी कुछ मतभेद है सीज फायर को लेके, क्योंकि जो बाइडेन कह रहे हैं कि अभी एक मिलिट्री पॉज होना चाहिए 48 आवर्स के करीब, और नेतन्याहू जो है वो नहीं मान रहे, और वो उसकी वजह यही है, नेतन्याहू का मानना है अगर हम इतना बड़ा मिलिट्री पॉज देंगे तो फिर ये जो हमास अभी बैकफुट पे है, जिसकी अभी पूंछ हमने दबा दी है, वो रिकूप कर लेगा, रिफिट करेगा और फिर लड़ाई करेगा। तो इसलिए अब जब दुश्मन बिल्कुल बैकफुट पे है उसको अभी जो रिवाइव नहीं करना, तो ये सच्चाई है। हाँ, अब बात आती है क्या इजराइल वहां पर रहेगा, ये बातचीत चल रही है, मुझे लगता नहीं इजराइल वहां रहेगा। इजराइल वहां से वापस तो आएगा, मगर जो सिक्योरिटी है गाजा पट्टी की वो अपने कंट्रोल में रखेगा, क्योंकि वो कभी नहीं चाहेगा जिस प्रकार से 7 अक्टूबर हुआ कि दोबारा कोई ऐसा हो। तो मुझे लगता है ये आपस में जो अमेरिका और इजराइल के बीच में है वो बातचीत हो रही है, मगर इजराइल ऐसा कुछ नहीं करेगा जिससे हमास को रिवाइव मिल जाए। मिलिटरीली वो समझ रहे हैं कि हमास को खत्म करना है। अब जो बड़े-बड़े पंडित हैं वो, जैसे आपने भी ये उठाया था कि जो हिजबुल्लाह था उसको भी। देखो वो समय लगता है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि हमास को छोड़ दिया जाए। अगर अभी लड़ाई बंद कर दें और हॉस्टेजेस वगैरह बदल लें तो क्या हमास खत्म हुआ? हमास की तो पचास साठ साठ सत्तर परसेंट से ज्यादा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा नहीं हुआ, तो फिर तो सात अक्टूबर दोबारा हो सकता है। इसलिए इजराइल अब बीच में नहीं रुकेगा जब तक उसको यकीन ना हो जाए कि जो इसकी टॉप लीडरशिप, चाहे वो हानिया हो कतार के अंदर, अभी ये जो याया मारा है गाजा पट्टी में, बाकी को बर्बाद नहीं कर लेगा। मुझे लगता नहीं कि आज की तारीख में इजराइल रुकने वाला है। और ये सही स्टेप है, क्योंकि आप मिलिट्री लीडरशिप को खत्म करें, इसका मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म करें, आगे की आगे देखी जाएगी, वो देखेंगे, मगर अभी बीच में कैसे छोड़ सकता है इजराइल? इजराइल ने बार बार अमेरिका को बोला कि जो सात अक्टूबर को हुआ है एक बहुत बड़ा धक्का लगा है, वो किसी ने सोचा नहीं था, उनकी भी फेलियर है, तो वो नहीं होने दे। तो मुझे लगता है ये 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 बात अब बिल्कुल क्लियर है कि इजराइल बड़े सिस्टमेटिकली अभी गाजा पट्टी की तरफ, गाजा सिटी को घेर लिया है और उसने सिविलियंस को भी बहुत मूव किया है नॉर्थ से साउथ की तरफ भी। और अब ये अंत की जो लड़ाई है, हाँ एक ही चीज है वाकई जो बार बार आप भी इशारा कर रहे थे कि हॉस्टेजेस का जो है वो क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन मार्क है और उनकी सेफ्टी को लेके काफी ऐसा है कि फिक्र करने वाली बात है। चौधरी साहब।
और सिवाच साहब, आपने अभी जिक्र किया कि अमेरिका के राष्ट्रपति चाहते हैं कि 48 घंटे का एक पॉज दे दिया जाए, इसको रोका जाए, और नेतन्याहू मान नहीं रहे हैं। ऐसे में जो ये बात कही जा रही है कि भारत की इस संघर्ष में कोई भूमिका हो सकती है, तो भारत क्यों कहेगा इजराइल से कि वो इसे रोके, क्योंकि भारत तो खुद आतंकवादी हमलों का भुक्तभोगी रहा है, तो भारत तो ऐसे में इस तरह की गलती नहीं करेगा।
हाँ बिल्कुल, देखो सच्चाई ये है कि आप सभी ये कह रहे हैं कि भारत एक ऐसा देश है जिसके पास लीवरेज है सबका, क्योंकि भारत के रिलेशनशिप मिडल ईस्ट में मुस्लिम वर्ल्ड से भी अच्छे हैं, चाहे सऊदी है, यूएई है, चाहे आपका आपका पैलेस्टाइन का है, जॉर्डन है, ओमान है, और भारत के रिलेशन इजराइल से भी अच्छे हैं, भारत के रिलेशनशिप ईरान से भी बहुत अच्छे हैं। तो ऐसा कोई देश नहीं है इंक्लूडिंग अमेरिका जिसके रिलेशनशिप सबसे अच्छे हों। तो ऐसे
और अभी फलस्तीन के राष्ट्रपति से भी बात की है प्रधानमंत्री ने।
हाँ, महमूद अब्बासी से भी बात की है भारत के प्रधानमंत्री, और हम पैलेस्टाइन कॉज के साथ तो हरदम खड़े रहे, हमने टू नेशन सोल्यूशन बोला है। तो ये सच्चाई है कि अगर किसी का लीवरेज है इन देशों में तो भारत का है। और भारत के जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं वो एक करिश्मेटिक लीडर हैं वर्ल्ड के आज के जमाने में। अगर किसी टॉप दो तीन की बात होती है तो प्राइम मिनिस्टर मोदी का आता है। मगर भारत ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करेगा कि ऐसे टाइम में मध्यस्थता करने की ट्राई करे, क्योंकि आपका जो जो मिलिट्री दिमाग क्या कहता है कि जब दुश्मन खत्म नहीं हुआ, उसको बीच में रोक के उसको पॉज देना, वो रिवाइव हो जाएगा, इतनी बड़ी गलती नहीं होनी चाहिए। तो मुझे लगता नहीं कि इजराइल इस चीज को मानेगा। इजराइल के एम बड़ा क्लियर है कि उसको मिलिटरीली हमने डिफीट करना है, हमास का रूट से खत्म कर देना है। अब मिलिट्री पहुंच देना, 48 घंटे के लिए सीज फायर करना और ये रिवाइव करना, तो ये बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि हमास को रिकूप का टाइम मिल जाएगा और हमास इसकी इसके इसी को प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहा है अमेरिका को। और दूसरा, तो इसलिए मुझे लगता नहीं कि भारत ऐसी कोई गलती करेगा, भारत समझता है और इजराइल वैसे भी किसी की मानने वाला नहीं, इजराइल वो करेगा जो उसके हित के लिए। जो बात आती है कि क्या अमेरिका और, और की और इजराइल के बीच में और भी मतभेद है, हाँ, अमेरिका ने जो इशारा किया है इजराइल को कि आप हमास को खत्म भी करो तो वहां पर आपने गाजा पट्टी को से बाहर निकलना है, वही निर्णय। वो मुझे लगता तालमेल है इजराइल और अमेरिका के बीच में। इजराइल भी इतनी बड़ी गलती नहीं करेगा कि वहां रहे। क्या ये पैलेस्टीनियन एडमिनिस्ट्रेशन को दिया जाएगा, क्या ये यूनाइटेड नेशन जो है वो अपनी एक प्रकार से फौज भेज के एडमिनिस्ट्रेशन कराएगा? मगर ये सच्चाई है कि जो सेफ सिक्योरिटी है डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, अभी इजराइल चांस नहीं लेगा, वो अपनी प्रेजेंस रखेगा गाजा पट्टी में। मगर जो गाजा पट्टी का एडमिनिस्ट्रेशन है, गाजा पट्टी का बाकी जो है कंट्रोल, वो आगे बातचीत हो रही है, पैलेस्टीन एडमिनिस्ट्रेशन या यूनाइटेड से ऐसा कुछ होगा। मगर ये सच्चाई है कि जिस प्रकार से अभी इजराइल चल रहा है वो तभी रुकेगा जब बिल्कुल वो हमास को खत्म कर देगा गाजा पट्टी में। चौधरी साहब,
बहुत बहुत धन्यवाद सिवाच सर, ocn network के लिए इतना समय निकालने के लिए और एक अहम मुद्दे पर चर्चा करने के लिए। Thank you so much sir. नमस्कार।
थैंक यू चौधरी साहब, जय हिंद।
जय हिंद सर।